आज हम जब इस सदन को छोड़ करके नए सदन की और प्रस्तान करने वाले हैं तब भारत के सामान ने मानवी की भावनाओं को जहां जो आदर मिला है, सम्मान मिला है उसकी अभिव्यक्ति का भी एक अउसर है और इसलिए आदरिनिय देज जी मैं पहली बार जब सामसद का सदत से बढ़ा और पहली बार एक सामसद के रूप में है इस भावन में मैंने प्रवेश किया तो सहज रूप से मैंने इस संसद भावन के दोर पक्ति पर अपना शीष जुका कर दे इस लोग तंत्र के मंदिर को स्रद्धा भाव से नमन करते हुई मैंने पैर रखा था वो पल मेरे लिए भावनाओं से भरी हुई थी मैं कल्पना नहीं कर सकता था लेकिन भारत के लोग तंत्र की ताकत है भारत के सामान्य मानवी की लोग तंत्र के प्रति स्रद्धा का प्रतिवीम है कि रेल्वे प्रेटफर्म पर गुजारा करने वाला एक करीब परिवार का भच्चा पार्लामेंट पोने क्याओं मैंने कभी कल्पना तंग नहीं किसे कि देश मुझे इतना सम्मान देगा इतना अशिरवात देगा इतना प्यार देगा कि सोचा नहीं साथ देगी हम मैंसे बहुत लोग है जो संसर्द्धवन के अंदर जो चीजे लिखी गई उसको पढ़ते भी रहते हैं कभी कि उसका उल्लेक की करते हैं हमारे यहां संसर्द्धवन के प्रवेश द्वार पर एक चांदों के उबनिशत का एक वाक्य है लोग के द्वारम करके पुरा वाक्य है उसका मतलब ही होता है कि जनता के लिए दरवाजे खोलिए और देखिए कि कैसे वो अपने अधिकारों को प्राप्त करती है हमारे प्रुशी मुनियों ने लिखा हुआ हमारे प्रवेश भार पर लिखा हुआ हम सब और हमारे पहले जो यहां रहे है वो भी इस सत्यता के साक्षी है अधनिय अध्यक जी समय रहते जैसे जैसे वक्त बदलता गया यह हमारे सदन की समरचना भी निरंतर बदलती रही है और अधिक समावेशी बनती गई है समाज के हर वर्क का पतिनिदी विभी तिताओं से भरा हुआ इस सदन में नजर आता है अनेक भाशा है अनेक बोरिया अनेक पहरवेश है अनेक खानपाने सदन के अदर सब कुछ है और समाज के सभी तपके के लोग चाहे वो सामाजी क्रचना के हो चाहे आर्थी क्रचना के हो चाहे गाउं या शहर के हो एक प्रकार से पूर्ण रूप से समावेशी वातावर सदन में पूरी ताकत के साथ जन सामन्य की इच्छा कांख्षाओं को प्रकट करता रहा है दलीत हो पीडीत हो आदिवासी हो पिछडे हो महलाए हो हरन हरे का धीरे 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 योगजान बढ़ता चला गया है